घुटनों का दर्द आजकल सबसे आम है, सबसे जादा लोग आजकल किसी दर्द से परिशान रहते हैं तो वो है घुटने का दर्द, इससे चलना फिरना भी दुभर हो जाता है, पैरों में सूजन हो जाती है, यहां तक की छोटे मोटे काम तक नहीं कर पाते हैं, तो आएए आज हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताते हैं, जो आपकी इस दर्द में ऐता आएगा, इस घरेलू नुस्खे को बनाने के लिए, हमें चाहिए होगा एक कंटे नर, नीम्बू के चिल्चे और नारीयल तेल, बनाते हैं इसे इस कंटेनर में, हम नीम्बू के अब इसमें हम नारियल तेल को मिलाएंगे, अब इस जार को हम बंद कर लेते हैं और इसे हलका से शेक कर लेते हैं, इस कंटेनर को आप दो दिन तक ऐसी ही रहने दे, दो दिन के बाद इसका इस्तमाल करें, आईए आपको ये बताते हैं कि इसका इस्तमाल कैसे करना है, इसके लिए आप नीम्बू और नारियल तेल के स्मिक्षर को अपने गुटनों पर मालिश करते हुए लगाए उसके बाद गुटनों पर सर्जिकल पट्टी को बांध ले इसे रात भर ऐसी ही रहने दे आप देखेंगे कि धीरी धीरे आपका दर्ड कम होने लगेगा